हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे बौद्ध सभाओं के बारे में, जिसको याद करने में काफ़ी कंफ्यूजिंग होती है और अगर ये वीडियो आपने पूरा देख लिया तो आपकी सारी कंफ्यूजिंग दूर हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन सी बौद्ध सभा किस राजा के शासनकाल में हुई। सबसे पहले हम देखते हैं कि तृतीय बौद्ध सभा किसके शासनकाल में हुई। तो तृतीय बौद्ध सभा अशोक के शासनकाल में हुई। इसे आप कैसे याद रखेंगे? तो इसे याद रखने के लिए आपको अशोक में तीन अक्षर हैं, आ, सा, का। अशोक में तीन अक्षर हैं, इसलिए तृतीय बौद्ध सभा में आएगा। अब बौद्ध सभा प्रथम, द्वितीय एवं चतुर्थ को हम अशोक के नाम से ही याद रखेंगे। कैसे? तो देखिए, अशोक में पहला अक्षर कौन सा है? आ। तो आ से पहली बौद्ध सभा में अजातशत्रु हो जाएगा। अब दूसरी में आपको कैसे याद रखना है? तो देखिए, अशोक में आ के बाद कौन से दो अक्षर हैं? शोक। तो द्वितीय बौद्ध सभा में शोक से ही हो जाएगा काला शोक। अब बची चतुर्थ बौद्ध सभा। तो चतुर्थ बौद्ध सभा को भी अशोक के नाम से ही याद रखना है। कैसे? तो देखिए, अशोक के लास्ट में अक्षर कौन सा है? का। तो का से ही चतुर्थ बौद्ध सभा में हो जाएगा कनिष्क। चलिए एक बार फिर देख लेते हैं, तृतीय बौद्ध सभा में कौन हो जाएगा? मैंने बताया था कि जिसके नाम में तीन अक्षर होंगे। किसके नाम में तीन अक्षर हैं? अशोक के। तो तृतीय बौद्ध सभा में अशोक हो जाएगा। पहली बौद्ध सभा में कौन हो जाएगा? तो मैंने बताया था अशोक में पहला अक्षर कौन सा है? आ। तो आ से हो जाएगा अजातशत्रु। अब द्वितीय बौद्ध सभा में कौन हो जाएगा? तो मैंने बताया था कि अशोक में आ के बाद कौन से दो अक्षर हैं? शोक। तो शोक से द्वितीय बौद्ध सभा में हो जाएगा काला शोक। अब चतुर्थ बौद्ध सभा में हमने याद किया था कि अशोक में लास्ट में कौन सा अक्षर है? का। तो का से हो जाएगा कनिष्क। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बिल्कुल याद हो गया होगा। इसके बाद हम देखते हैं कि कौन सी बौद्ध सभा किस स्थान पर हुई और उसका अध्यक्ष कौन था। तो इसे याद रखने के लिए आपको एक सिंपल स्टोरी माइंड में रखनी होगी। क्या स्टोरी? देखिए, आपको पता होगा, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ कि गौतम बुद्ध की चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में मृत्यु हो गई थी और चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में ही पहली बौद्ध सभा भी आयोजित करनी थी। तो अब गौतम बुद्ध के मर जाने के बाद विद्वान काफ़ी असमंजस में पड़ गए। सारे विद्वान कहने लगे कि कैसा व्यक्ति हो जो इनकी अध्यक्षता कर सके। फिर काफ़ी चर्चा के बाद विद्वान इस निष्कर्ष पर आए कि राम का वैसा पुत्र हो जो कुंडल पहनकर उद्घोष करे। बस दोस्तों, स्टोरी में हम इसी वाक्य से चारों बौद्ध सभाओं के स्थान एवं उनके अध्यक्ष याद करेंगे। ध्यान रखिएगा, वाक्य में जो लाल रंग के शब्द हैं वही हमारी ट्रिक में काम आएंगे। तो चलिए अपनी ट्रिक शुरू करते हैं।
देखो, राम में रा शब्द से हो जाएगा स्थान में पहली बौद्ध सभा में राजगृह, और अध्यक्ष से हो जाएगा पहली बौद्ध सभा में माँ से राम में माँ से महाकश्यप। फिर काम वैसा ही छोड़ देंगे, वैसा में वैसा से वैसे हो जाएगा द्वितीय बौद्ध सभा में वैशाली स्थान में, और सा से हो जाएगा अध्यक्ष में सा से सभाकामी। अब तृतीय बौद्ध सभा में पुत्र से स्थान में हो जाएगा पाटिल पुत्र, और अध्यक्ष में हो जाएगा तृतीय बौद्ध सभा में पुत्र से ही मेघलिनी पुत्र। ध्यान रखिएगा, तृतीय बौद्ध सभा में स्थान में भी पुत्र आ रहा है और अध्यक्ष में भी पुत्र आ रहा है लास्ट में। अब चौथी बौद्ध सभा में हम कैसे याद रखेंगे, तो चौथी बौद्ध सभा में स्थान में कुंडल से हो जाएगा कुंडल वन, और चौथी बौद्ध सभा में अध्यक्ष में हो जाएगा उद्घोष से अश्वघोष। अब मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको चारों बौद्ध सभाओं के स्थान एवं अध्यक्ष याद हो गए होंगे। अब दोस्तों इसके बाद ध्यान रखना है कि कौन सी बौद्ध सभा किस समय हुई, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले प्रथम बौद्ध सभा को याद करने के लिए हमने आपको बताया था कि जिस वर्ष गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई उसी वर्ष पहली बौद्ध सभा भी आयोजित करनी थी। तो गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई? हमने बताया था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, तो इसलिए प्रथम बौद्ध सभा भी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई। अब द्वितीय बौद्ध सभा को कैसे याद रखोगे, तो ध्यान रखिएगा द्वितीय बौद्ध सभा पहली बौद्ध सभा के ठीक सौ साल बाद आयोजित हुई, मतलब तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। अब शायद कुछ लोगों को लग रहा होगा कि सौ साल बाद हुई तो सौ साल जोड़ने चाहिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि वहाँ ईसा पूर्व लगा है। ईसवी और ईसा पूर्व में अंतर क्या है, तो देखो ईसा पूर्व ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की घटना को कहते हैं और ईसवी ईसा मसीह के जन्म के बाद की। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि द्वितीय बौद्ध सभा तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई। अब तीसरी बौद्ध सभा दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुई, इसे आपको ऐसे ही याद रखना होगा। अब चतुर्थ बौद्ध सभा किस वर्ष हुई, तो चतुर्थ बौद्ध सभा एक ईस्वी में हुई। इसे आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि जिस वर्ष ईसा मसीह का जन्म हुआ उसी वर्ष चौथी बौद्ध सभा का आयोजन हुआ। तो ये थी दोस्तों बौद्ध सभाओं को याद करने की ट्रिक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें एवं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।